बच्चों, आज हम देखेंगे एनसीईआरटी क्लास एट्थ की हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है bharat ki khoj, और इस पुस्तक को लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। आज हम इसी पुस्तक का पांचवा पाठ देखने जा रहे हैं जिसका शीर्षक है नई समस्याएँ। और इस पाठ में भी बहुत सारे छोटे-छोटे शीर्षक दिए गए हैं जिन्हें मैंने अलग-अलग भागों में बांटा है। आज हम इस पाठ का पहला शीर्षक पढ़ेंगे जिसका नाम है Arab Aur Mangol, और ये शीर्षक इस पाठ का पहला भाग होगा। तो आइए देखते हैं इस शीर्षक के अंतर्गत पंडित जवाहरलाल नेहरू हमें क्या जानकारी दे रहे हैं। तो बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं कि समय-समय पर भारत में बहुत सारे बाहरी आक्रमणकारी आते रहे, यहाँ पर युद्ध करते रहे और वर्षों वर्ष तक उन्होंने यहाँ पर शासन भी किया। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अरब देश में रहने वाले अरब्स और मंगोलिया में रहने वाले मंगोल्स, ये लोग भी बाहरी आक्रमणकारी के रूप में हमारे देश में प्रवेश कर चुके थे। लेकिन यहाँ पर एक नई बात यह थी कि ये लोग अपने साथ एक नए धर्म, वो नया धर्म था इस्लाम धर्म, ये इस धर्म को लेकर के हमारे भारत में वो आ चुके थे। और किस तरह से इस्लाम धर्म हमारे देश में फैला, इस सारी चीजों की जानकारी हमें इन बिंदुओं के अंतर्गत मिलती है। तो वो समय जबकि Arab और मंगोल्स जो थे वो हमारे देश में आ चुके थे, उस वक्त हमारे भारत का माहौल कैसा था, कौन यहाँ का शासक था और क्या चीजें यहाँ पर घट रही थी, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं। हर्षवर्धन शक्तिशाली शासक थे। उस वक्त हर्षवर्धन नाम के एक राजा थे जो काफी शक्तिशाली शासक माने जाते थे। उत्तर भारत में साम्राज्य फैला था। हर्षवर्धन का जो साम्राज्य था वो पूरे उत्तर भारत में फैला हुआ था। इसके साथ ही यहाँ पर चीनी यात्री का भारत आना, यही वह समय था जबकि चीनी यात्री भी भारत आए हुए थे। हुआंग सांग का नालंदा में अध्ययन, और ये जो चीनी यात्री थे वो उस वक्त नालंदा जो हमारा विश्वविद्यालय था वहां पर ये अध्ययन कर रहे थे, वहां पर ये अपनी शिक्षा जो है वो ग्रहण कर रहे थे। इसके साथ अरब में इस्लाम धर्म का फैलाव, अरब में पहले ही इस्लाम धर्म पूरी तरह से फैल चुका था, वहां के लोगों ने इस्लाम धर्म को अपना लिया था, भारत के मध्य तक पहुंच चुका था। और जब Arab और Mangol हमलावर के रूप में हमारे देश में उन्होंने प्रवेश किया और अपने साथ इस इस्लाम धर्म को भी साथ में लेके आए, तो ये जो इस्लाम धर्म था वो भारत के मध्य भाग तक पहुंच गया था। मध्य भाग का अर्थ है, यदि आप भारत का नक्शा देखेंगे तो जो बीच में पड़ने वाले जो राज्य हैं वहां तक ये इस्लाम धर्म का फैलाव हो चुका था। लेकिन यहाँ पर एक चीज और कही गई है कि यहाँ पर इस्लाम धर्म का जो फैलाव था ये कुछ वर्षों में नहीं हुआ था, बल्कि इसे भारत के मध्य तक पहुंचने में 600 वर्षों का लंबा समय लग गया था।
इसके साथ इस्लाम धर्म राजनैतिक विजय के साथ भारत आया था। यहाँ पर इस्लाम धर्म का जो भारत में प्रवेश था वो एक राजनैतिक विजय के तहत इसका प्रवेश हुआ था। राजनैतिक विजय का मतलब है अरब जो देश के लोग थे उन्होंने यहाँ पर हमला किया, यहाँ पर उन्होंने विजय हासिल की, उसके बाद उन्होंने अपना यहाँ पर साम्राज्य स्थापित किया और धीरे धीरे अपने धर्म को वो फैलाने लगे। तो ये सारी जो चीजें थी वो राजनैतिक विजय का परिणाम थी। इसके बाद है इस्लाम धर्म का स्वरूप बदल चुका था, लेकिन समय के साथ इस्लाम धर्म यहाँ आ चुका था। बहुत सारे ऐसे भारतीय लोग थे जो इस धर्म से प्रभावित थे, उन्होंने इस धर्म को अपना भी लिया था, लेकिन जो स्वरूप इस्लाम धर्म का अरब देश में था वो यहाँ पर नहीं था। अब धीरे धीरे इस्लाम धर्म जो भारतीय लोगों ने इस धर्म को अपनाया था वो इसका स्वरूप वो बदल चुके थे। धीरे धीरे इसके बहुत सारे ऐसे रीति रिवाज थे, नियम कानून थे जो कि धीरे धीरे बदल रहे थे। इस्लाम धर्म का नेतृत्व दूसरे लोग कर रहे थे। यहाँ पर अब इस्लाम धर्म जो है वो सिर्फ अरब से आए हुए लोगों द्वारा ही नहीं माना जा रहा था, बल्कि भारतीय लोगों द्वारा भी अपनाया गया था। अब यहाँ पर जो इस्लाम धर्म था वो केवल अरब से आने वाले जो लोग थे उनके द्वारा ही नहीं माना जा रहा था, बल्कि वो भारतीय लोग भी इसे मान रहे थे। और इसका नेतृत्व, इसे आगे बढ़ाने की जो जिम्मेदारी थी वो अब दूसरे कंधों पर जा चुकी थी, दूसरे लोगों ने इसका नेतृत्व जो है वो संभाल लिया था। तो ये है Arab Aur Mangol का भारत में इस्लाम धर्म के साथ प्रवेश। तो आइए देखते हैं आगे क्या बताया गया है। इसके साथ है अरब के लोगों का भारत में प्रवेश। तो यहाँ पर पहले ही बताया गया है कि अरब देश से आने वाले जो लोग थे वो हमलावर के रूप में भारत में प्रवेश कर चुके थे, उत्तर पश्चिम छोर तक पहुंचकर रुक गए। अब ये जो लोग थे वो भारत के उत्तर पश्चिम तक तो पहुंच चुके थे, लेकिन वहां पर पहुंचकर ये वहीं पर रुक गए थे। अरब सभ्यता का पतन होने लगा और कुछ ऐसे कारण थे जिसके कारण अरब सभ्यता, जो सभ्यता वो अपने साथ लेकर के आए थे, अपने रीति रिवाज, अपनी संस्कृति, वो सारी चीजों का पतन होने लगा था, मतलब वो खत्म होने लगी थी। अब यहाँ पर जैसे जैसे अरब सभ्यता का पतन हो रहा था, ये खत्म होने की कगार पर था, उसी समय मध्य तथा पश्चिम एशिया में तुर्की जातियां आगे आईं। इनके खत्म होने के साथ ही मध्य तथा पश्चिम जो हमारा जो इलाका है वहां पर तुर्की जातियां जो हैं वो धीरे धीरे उन्होंने अपने पांव पसारने शुरू कर दिए थे। भारत में सीमा प्रदेशों में इस्लाम का प्रभाव। यहाँ पर भारत की जो सीमा थी, जो भारत का जो बॉर्डर था, वहां पर भी बहुत सारे छोटे बड़े प्रदेश थे, वहां पर इस्लाम धर्म का क्या प्रभाव था, तो आइए देखते हैं। आगे है तुर्क और अफगानी लोगों का प्रभाव। सीमा पर तुर्क और अफगानी लोगों का बहुत ज्यादा प्रभाव था। आगे है इस्लाम धर्म को राजनीतिक शक्ति का रूप दिया गया। यहाँ पर इस्लाम धर्म जो था उसे एक राजनीतिक शक्ति का रूप दे दिया गया।
इस प्रकार इस्लाम धर्म भारत में प्रवेश कर, और यहाँ पर ये सारे ऐसे कारण थे जिसके कारण इस्लाम धर्म आसानी से हमारे भारत में पहुंच गया, उसने अपनी जड़ें जमानी शुरू कर दी। अरब के लोगों द्वारा दूर दूर के इलाके जीतना। अरब के लोग जो थे वो काफी शक्तिशाली थे, वो बड़ी बड़ी सेनाएं लेकर के आ रहे थे और यही कारण था कि वो लोग हमारे देश में जो दूर दूर के जो इलाके थे उन्हें भी उन्होंने जीतना शुरू कर दिया था। भारत में वे सिंध से आगे नहीं बढ़ पाए। तो यहाँ पर कुछ ऐसे कारण थे जिसके कारण वो भारत में जो सिंध था, सिंध जो स्थान का नाम था, उसके आगे वो नहीं बढ़ पाए थे। सिंध जो है वो आज पाकिस्तान में पड़ता है, उससे आगे वो नहीं बढ़ पाए। भारत ने पूरी शक्ति के साथ इन्हें रोका और भारत के जो शासक थे, भारत में जो उस वक्त शासन करने वाले जो राजा थे, उन्होंने पूरी शक्ति के साथ अपनी पूरी सेना लगा दी थी इन अरब से आए हुए हमलावरों को रोकने के लिए। तो आइए देखते हैं इसका क्या परिणाम होता है। इसके बाद है भारत में अरबों के पतन का कारण। अब यहाँ पर धीरे धीरे अरब से आए हुए जो लोग थे उनका साम्राज्य खत्म होने लगा, उनका शासन खत्म होने लगा और उनका पतन शुरू हो गया। उनके पतन के क्या कारण थे, उनके खत्म होने के क्या कारण थे? उनके आंतरिक झगड़े। अब ऐसा बताया जाता है कि अरब शासन के जो शासक थे उनके आंतरिक झगड़े, उनके इंटरनल डिस्प्यूट्स इतने ज्यादा थे कि वही कारण था उनके खत्म होने का। दूसरा है सिंध का बगदाद से अलग होना। यहाँ पर एक और रीजन बताया जा रहा है, एक और कारण बताया जा रहा है कि सिंध जो था उस वक्त एक शक्तिशाली राज्य के रूप में माना जाता था और बगदाद का हिस्सा था, तो ये जो सिंध था वो बगदाद से अलग हो चुका था। छोटे से राज्य के रूप में अलग सत्ता कायम की और ये जो सिंध था, सिंध के लोग जो थे उन्होंने अपने राज्य को बगदाद से अलग कर लिया और एक छोटे से राज्य के रूप में उन्होंने अपनी अलग ही सत्ता कायम कर ली, एक अलग राज्य उन्होंने स्थापित कर लिया। समय के साथ भारत और अरब का संपर्क बढ़ा। तो यहाँ पर समय के साथ भारत के लोग और अरब के लोगों के बीच में फिर से संपर्क जो है वो बढ़ने लगा, उनके संबंध जो है अच्छे होने लगे। इसका क्या परिणाम हुआ? भारत के दक्षिणी राज्यों राष्ट्रकूटों ने भी बगदाद से व्यापार और सांस्कृतिक संबंध बनाए। तो यहाँ पर भारत और अरब के बीच में जो संपर्क बढ़ रहा था, उनके संबंध अच्छे हो रहे थे, उसका लाभ जो है भारत के अन्य राज्यों को भी मिला। उन अन्य राज्यों में सबसे पहला नाम आता है दक्षिण में स्थित जो राज्य थे, जैसे राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट जो थे वो उस वक्त का सबसे शक्तिशाली साम्राज्य माना जाता था। तो उन लोगों ने भी बगदाद से व्यापार और सांस्कृतिक संबंध बनाने शुरू कर दिए थे। उन्होंने भी इस स्थिति का लाभ उठाना चाहा और अपने संबंध, व्यापारिक संबंध और सांस्कृतिक संबंध भी उन्होंने बनाने शुरू कर दिए।
आगे है भारत अरब के संपर्क बढ़ने का परिणाम। अब यहाँ पर भारत और अरब का जो संबंध इतना मजबूत हो रहा था, ये एक दूसरे के संपर्क में आ रहे थे, इसका क्या परिणाम हुआ, इसका क्या रिजल्ट हुआ, तो आइए देखते हैं क्या रिजल्ट हुआ इसका। यात्रियों का आना जाना आरंभ हुआ। अब लोग जो थे वो एक देश से दूसरे देश आने जाने लगे। भारत के लोग अरब जाने लगे, अरब के जो लोग हैं वो भारत यात्रा करने लगे। राजदूतावासों की अदला बदली। अब यहाँ के जो राजदूत थे, भारत के राजदूत थे, वो अरब में जाके रहने लगे और अरब के जो राजदूत थे वो भारत में आके रहने लगे, ताकि इनके व्यापारिक और सांस्कृतिक जो संबंध हैं वो और ज्यादा मजबूत बनाए जा सके। तो इस तरह से राजनीतिक रूप से भी ये दोनों देश एक दूसरे से जुड़ने लगे। गणित और खगोल शास्त्र की पुस्तकें बगदाद पहुंची। भारत में जो हमारे जो गणितज्ञ हैं, हमारे जो लेखक हैं, उन्होंने जो गणित और खगोल शास्त्र से संबंधित जो पुस्तकें लिखी थी वो भी बगदाद तक पहुंच चुकी थी। वो पुस्तकें भी बगदाद में लोग पढ़ने लगे थे। चूंकि वो संस्कृत में लिखे हुए थे तो उनका अरबी अनुवाद भी किया गया। अरब में उनके अनुवाद हुए, वहां के लोगों को समझ में आने वाली भाषा जो थी उसी भाषा में उसका अनुवाद भी किया गया। भारतीय चिकित्सक बगदाद गए। यहाँ तक ये नहीं था, नहीं, यहाँ पर गणित और खगोल शास्त्र की पुस्तकों की ही बात नहीं थी, बल्कि जो भारतीय चिकित्सक भी थे वो भी बगदाद जाने आने लगे। तो यहाँ पर संबंध अच्छे होने के बाद ये सारे बदलाव भारत और अरब में देखे जाने लगे। तो आइए देखते हैं और यहाँ पर अरब और भारत के बारे में क्या बताया जा रहा है। इसके बाद है भारत अरब संबंध और इस्लाम। अब यहाँ पर चूंकि अरब जो देश था वो इस्लाम धर्म को अपने साथ लेकर हमारे देश में आया था। इस्लाम धर्म को लेके हमारे भारत में रहने वाले जो लोग थे उनकी क्या प्रतिक्रिया थी, उन्होंने इसका किस तरह से स्वागत किया, इसे अपनाया या उनके क्या विचार थे, ये सारी चीजें हम इसमें देखेंगे। अरबों से लगातार संपर्क के कारण इस्लाम धर्म की जानकारी हुई। अब यहाँ पर भारत और अरब के संबंध अच्छे हो चुके थे और उन दोनों में लगातार संपर्क बना हुआ था, लोगों का आना जाना शुरू हो चुका था, साहित्यों का एक दूसरे को लेना और देना शुरू हो चुका था। तो इसके कारण इस्लाम धर्म की जानकारी भी भारतीयों को होने लगी। अरब से इस्लाम धर्म के प्रचारकों का भारत आना। अब यहाँ पर अरब जो देश थे वो अपने इस्लाम धर्म के प्रचारक, जो प्रचार करने वाले थे धर्म के, उन लोगों को भी उन्होंने भारत भेजा, भारत वो भी आने लगे, उनका स्वागत किया गया। भारत चूंकि अब अरब देश के साथ अच्छे संबंध कायम कर चुका था, तो भारत ने इन धर्म के प्रचारकों का, इस्लाम धर्म के प्रचारकों का बहुत ही अच्छी तरह से स्वागत किया। भारत में कई मस्जिदें बनी। यहाँ पर इस धर्म का फैलाव तो हुआ ही, साथ ही साथ यहाँ पर मस्जिदों का भी निर्माण किया गया, बहुत सारी मस्जिदों का भी निर्माण किया गया। शासन व जनता किसी ने भी विरोध नहीं किया। यहाँ पर जो उस वक्त के शासक थे, राजा महाराजा थे, साथ ही साथ यहाँ की जो जनता थी, किसी ने भी न तो मस्जिद के बनने पर कोई अपना विरोध जताया और न ही इस्लाम धर्म के प्रचारक जो यहाँ आकर के इस्लाम धर्म के बारे में लोगों को बातें बता रहे थे, उन्हें सीख दे रहे थे, और न ही इसके बारे में उन्होंने अपनी जो राय है वो गलत तरीके से प्रस्तुत की। सभी ने उसका स्वागत ही किया। कोई धर्म विवाद या झगड़ा नहीं हुआ। यहाँ पर इस्लाम धर्म जो धीरे धीरे भारत में अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था, उसे देखते हुए भी यहाँ पर किसी ने ना तो धार्मिक विवाद में कोई पड़ा और ना ही किसी तरह का झगड़ा ही हुआ। तो ये कहा जा सकता है कि भारतवर्ष में इस्लाम का जो फैलाव था वो भारतीय लोगों की सहमति से ही हुआ था। आगे है, भारत ने अपनी सहनशीलता का परिचय देते हुए संदेश दिया। यहाँ पर भारत यानी कि भारत के लोगों ने अपनी सहनशीलता का, अपने पेशेंस का काफी अच्छा परिचय दिया था। वो किस तरह से परिचय दिया था, आइए देखते हैं। सभी धर्मों का आदर करना, उन्होंने यह कहा था कि हम सभी धर्मों का आदर करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो इस्लाम धर्म हो, चाहे कोई भी धर्म हो, हम सभी धर्मों का स्वागत करते हैं, उनका सम्मान करते हैं। सहनशीलता का गुण भारत की प्राचीन परंपरा। यहाँ पर यह भी कहा जाता है कि यह हमारे भारत की बहुत ही प्राचीन परंपरा है कि किसी भी स्थिति में हम अपनी सहनशीलता जो है वो नहीं छोड़ते हैं, हम अपने आप को सहनशील बनाए रखते हैं। इस्लाम के फैलाव की दशा में भी लोग यहाँ पर शांत बने रहे, उन्होंने इस चीज का स्वागत ही किया। इसी के साथ अतः इस्लाम भारत में राजनीतिक ताकत से पहले धर्म के रूप में प्रवेश कर चुका था। तो यहाँ पर इस्लाम को मानने वाले जो लोग थे, जो अरब से आने वाले जो लोग थे, उनके फैलाव से पहले, उनके साम्राज्य स्थापित करने से पहले इस्लाम जो है वो धर्म के रूप में हमारे देश में प्रवेश कर गया था और भारत के लोगों ने इसे खुले दिल से अपनाया भी और इसका स्वागत भी किया। तो इसके साथ ही आशा है आप लोगों को नई समस्याओं के अंतर्गत ये जो पहला शीर्षक था Arab Aur Mangol, इसका भावार्थ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस पाठ के अन्य शीर्षकों का भावार्थ भी हम अवश्य देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।